यस हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, I am Anas Shafique. सो जी आपने मेरा लोग आप लोगों ने मेरा पहला पार्ट देखा वीडियो का, उसमें मैंने बताया था कि मैंने suzuki cultus क्यों परचेज़ की है। तो सेकंड पार्ट मेरा वीडियो का अभी कंटिन्यू करें, आप लोग देखें, इसमें आपको मज़ा आएगा इंशाअल्लाह ताला। देखें जी, suzuki cultus मैंने परचेज़ की, उसको चलाया हर तरीके से, ऑल ट्रेन्स के ऊपर मैंने इसको टेस्ट किया, हम डेजर्ट पे भी गए और उसमें बताऊंगा मेरे साथ क्या हुआ, बड़ी दर्दनाक कहानी है। हम लोग पहाड़ों के ऊपर भी गए, सो मेरे साथ क्या बीती, सो मैं आपको बताऊँगा ये क्यों लेनी चाहिए और क्यों नहीं लेनी चाहिए, ठीक है। सो अगर कोई बंदा मेरे से सवाल पूछेगा कि suzuki cultus लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, तो मैं उसे यही कहूँगा कि भैया नहीं लेनी चाहिए। क्यों? रीजंस मैं अभी आपके साथ पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करता हूँ, पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करूँगा। मेरे साथ तो यार ये प्रॉब्लम शेयर हुए हैं, मतलब मैंने फेस किए हैं ये वाले प्रॉब्लम, ठीक है। अब आप लोगों का पता नहीं है कि भी आप लोगों के साथ ये फेस हुए हैं कि नहीं। तो सबसे पहले हम फ्रंट एंड से चलते हैं। नंबर वन जो इसका मेन प्रॉब्लम आता है वो इसकी लाइट्स का है, ठीक है। जब मैंने गाड़ी ली, मैंने इसकी लाइट्स चेंज करवाई, आप लोगों ने शायद देखा होगा इसकी ब्लू लाइटें भी आती हैं मार्केट के अंदर, मैंने वो लगवाई इसके अंदर, लेकिन उसकी इसकी ना लाइट है बहुत लो लेवल के ऊपर, ठीक है। एक तो गाड़ी ये डाउन है, बहुत नीचे गाड़ी है, लाइटें इसकी बहुत नीची हैं, मुझे ना उसका मज़ा नहीं आया। मैंने वो लाइटें चेंज करवाई, मैंने इसके अंदर जो सा है वो एक और ब्रांड की लाइटें लेके वो लगवाई, उससे भी अच्छी डबल रेट के ऊपर, लेकिन लाइट उस हिसाब से नहीं बनी। फिर मैंने इसके बल्ब्स चेंज करवाए अंदर से, फुल एच डी बल्ब लगवाए, लेकिन फिर भी मज़ा नहीं आया। गाड़ी नीची है, लाइट नीची रहती है, जो आने वाला सामने वाला बंदा है, मतलब जो कोई कोरोला कार के ऊपर आ रहा है या मतलब होंडा कार के ऊपर आ रहा है, उसकी लाइटें आपकी आंखों में डलती हैं सारी रात अगर आप गाड़ी चलाते हैं मगरिब के बाद, तो ये इसका बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। लाइट इसकी नहीं है। हाँ, नीचे भी शर्त यह है कि आप एल ई डीज़ लगवा लो इसके नीचे या दूसरे तीसरे मामला लगवा लो तो फिर ठीक है, फिर मसले वाली बात नहीं है, ठीक है। अच्छा, सेकेंडली हम बात करें अगर इसके मतलब अगर हमें फ्रंट से स्टार्ट किया हो तो पॉइंट टू पॉइंट चलेंगे, इसके एसी की बात करेंगे। एसी हज़ार सीसी के हिसाब से ठीक है, एसी माड़ा नहीं है, लेकिन जब मतलब जैसे ये माहौल में मैं वीडियो बना रहा हूँ, अगर आपकी गाड़ी स्टार्ट खड़ी है, ठीक है, आपकी फैमिली अंदर बैठी हुई है या आप अंदर बैठे हुए हैं, ठीक पाँच से दस मिनट के बाद आपका एसी काम छोड़ देगा। Let suppose आप लोग गए हैं कहीं आउटिंग के लिए, मतलब कुछ खाने के लिए गए हैं, ठीक है, आपको कहीं बैठना पड़ गया, वेट करना पड़ गया है, अब चार लोग अंदर बैठे हुए हैं, एसी चला के बैठे हुए हैं, ठीक है, दस मिनट के बाद इसका एसी फारग हो जाएगा। आजकल मौसम अच्छा है, सर्दियाँ आने वाली हैं, तो मतलब ठीक काम कर रहा है। अदरवाइज जब गर्मी हो, जून जुलाई अगस्त वाली गर्मी हो, उसमें ये काम नहीं करता। गाड़ी चल रही हो तो फिर ये ठीक है, ना चल रही हो तो खली वली खलास है, कोई चक्कर नहीं, कोई मज़ेदार नहीं है इसका ऐसी, ठीक है। दूसरे नंबर के ऊपर क्योंकि हमने बात फ्रंट से शुरू की है तो हम फ्रंट से सारे पॉइंट कवर कवर करते हुए जाएंगे। एक जो गाड़ी नीचे होने की वजह से इसका कंप्रेसर और कंप्रेसर बेल्ट जो से है ना, let suppose अब बारिश हो रही है, ज़ाहिर सी बात है अपना ज़माना चल रहा है, बारिशें भी होनी है, अंधेरियाँ भी आनी, हर चीज़ आनी है। अगर let suppose बारिश हो रही है, आपकी गाड़ी गुजरी है, कहीं पानी खड़ा है उसमें से गुजरी है, इसके साथ ही बेल्ट आवाज़ देने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। हालांकि जापानी जिसे हम वलैती बेल्ट कहते हैं, जापानी बेल्ट लेकर डलवाए हुए हर चीज़ की हुई है, लेकिन ये जैसे कंप्रेसर को उसका पानी लगता है तो वो चीखना शुरू कर देता है, ठीक है, क्योंकि वो बारिश वाला पानी ज़रा तेज़ाबियत वाला पानी होता है, तो ये बड़ा प्रॉब्लम है। बड़े ख्याल से जहाँ पे थोड़ा सा भी पानी ना हो उस तरीके से इसको गुजारना पड़ता है, ठीक है। तो ये मतलब एक अजीब सी एक साउंड आना शुरू हो गई थी, जब भी आप गाड़ी स्टार्ट करेंगे ची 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 की आवाज़ आएगी और यहाँ ही वो उसका कंप्रेसर को डिस्टर्ब करेगा, ठीक है। सो ये तो इसके तीन जो से हैं ना वो मेजर फॉल्ट्स हैं, जिसकी वजह से मतलब ये बड़ा परेशान करती है। उसके बाद अगर आप आ जाएँ, आप मतलब इसके फ्रंट एंड की तरफ अगर आप स्टीयरिंग गाड़ी चलाने के लिए आते हैं तो आपको इसकी जो चाबी मिलती है बेसिक मिलती है, ठीक है। सबसे बड़ा जो इस गाड़ी का मेन फॉल्ट है वो इसके लॉकों का है। लॉक इसके भाईजान लगते ही नहीं है, कोई चक्कर वाली बात नहीं है। अगर आपने इसका दरवाज़ा अपना, पहली बात तो पहले चक्कर में इसका दरवाज़ा बंद होता ही नहीं है। अगर आपने ज़ोर से मार लिया है तो अल्लाह खैर करे हैंडल आपके हाथ में ही आएगा, ठीक है। लॉकों की क्वालिटी इतनी लो है, इतनी लो है, ये नॉन फॉल्ट है। ये कोई बंदा मेरी बाकी जो तीन बातें पहले मैंने की हैं उसको कोई माने ना माने, इस बात को ज़रूर मानेगा। ये इस गाड़ी का नॉन फॉल्ट है। आप गाड़ी में बैठे हुए हैं जी, पता लगा गाड़ी लॉक हो गई, अब जी गाड़ी खोली नहीं रही, शीशे नीचे करो, बाहर से हाथ डाल के इसका लॉक खोलो, यार को मतलब मज़ेदार तो बात ना हुई, आपने पैसे भी खर्चे हैं कुछ ऐस वाली, ठीक है ना, कोई बात मज़ा नहीं आया, ठीक है। और अगर आप दरवाज़ा लॉक करेंगे तो पहली बारी में लगेगा नहीं, भड़म करके दरवाज़ा मारो इसका, ठीक है। अगर आप आराम से मारोगे तो वो सारा रास्ता कुछ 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 की आवाज़ आपको देता रहेगा फुल टाइम। अगर नहीं मारोगे तो ज़ोर से मारोगे तो अल्लाह खैर करे हैंडल है वो आपके हाथ के अंदर आ जाएगा, ठीक है। तो ये मतलब प्रॉब्लम है। चाबी सादी है इसकी, ठीक है, वो ई मोबिलाइजर वाली चाबी नहीं है बिल्कुल भी। स्टेयरिंग इतना सख्त है कि समझो जैसा बेड फुल ट्रक चला रहे हो, ठीक है। अल्लाह खैर करे हम लोगों का अगर सादिकाबाद में, सादिकाबाद से रहीम खान जाओगे तो उसको स्टेयरिंग को घुमा घुमा के अल्लाह खैर आपकी वर्जिश अच्छी खासी हो जाती है बाजुओं की, बेड फॉर ट्रक ही है। इसके बाद हम अगर पीछे चलें तो इसकी जो सी है आवाज़ें जी, तो अगर हम इसकी बैक की बात करें, अब मतलब अभी मैं सारे इसके जो से हैं वो अपना जो बुरे वाले पॉइंट्स हैं उनकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। अगर दूसरी बात करें कि इस गाड़ी की जो खिंच खिंच है वो बंद नहीं होती, ठीक है। मैंने इसका सारा काम करवाया गाड़ी का, ठीक है, लेके इसकी सस्पेंशन, फ्रंट चिमटे, बुश, आगे से मतलब सस्पेंशन का काम, इसकी शौकें, हर चीज़ आगे से काम कराओ तो पीछे से खच खच की बात शुरू कर देती है, पीछे से आप गाड़ी को या स्पेस कराओ तो आगे से खच के शुरू कर देती है। मतलब जहाँ खड्डे जाम में लगेगी इसने आवाज़ देनी ही देनी है, मतलब अजीब सा कहने का मकसद है कि इसका माहौल बना हुआ होता है, ठीक है। तो ये इस पॉइंट के, इस गाड़ी के जो उनसे ना वो बैड पॉइंट्स है, जिसकी वजह से ये मुझे मतलब नहीं है। हाँ, एक चीज़ और रहेगी, सीट्स इसकी, इसकी सीट्स ऐसे हैं, ठीक है। कभी आपकी कमर ऐसे होगी, कभी आपकी कमर ऐसे होगी, मतलब एक सिटिंग पोजीशन जो है ना इसकी सीधी नहीं है। इसको जो मर्जी कर लो, फोम चेंज करवा लिए हैं इसके, इसको कोशिश करवा लो, कुछ कर लो, इसकी सीटें नहीं सीधी गाड़ी की, पता नहीं है। ये एक कल्टस की बीमारी नहीं है, ये आप जिस कल्टस के अंदर ही बैठोगे ना इनको ये बीमारी है। फिर दूसरा नंबर के ऊपर जिसका हीट का इशू आता है, ये गाड़ी हीट भी होती है, ठीक है। अगर लॉन्ग रूट के ऊपर आपकी गाड़ी खड़ी है, मतलब लॉन्ग रूट सॉरी, अगर आपकी गाड़ी खड़ी है, मतलब आप कहीं अंदर बैठे हुए वेट कर रहे हैं किसी बंदे का या कोई चीज़ खा पी रहे हैं, तो पंद्रह बीस पच्चीस मिनट के बाद आपको ये प्रॉब्लम आना शुरू हो जाएगी, हीट वाली उठनी शुरू हो जाएगी, क्योंकि जी इंजन छोटा है जी, एसी चल रहा है, पुरानी टेक्नोलॉजी है खली वल्ली।
तो बात करने का मकसद ये है कि मुझे कोई ऐसा जो सी चीज़ें इसके अंदर पसंद नहीं आई। हाँ, दो चीज़ें जो ठीक हैं वो ये हैं, एक तो इसका इंजन ठीक है, इंजन ठीक से मुराद ये है कि पिक ठीक है। अगर आप चार लोग बैठे हुए हैं, आपने गाड़ी को एक्सेलरेशन दी है, फुल खींच के गियर लगाया तो गाड़ी उठती है, निकलती है, वो ठीक है। वो भी चार सिलेंडर वाली जो गाड़ी है वो बेहतर है, तीन सिलेंडर वाली गाड़ी के अंदर वो भी काम खली वली है, ठीक है। तो पिक ठीक है। और इसके अलावा आपका अंदर से जो रूम है वो ठीक है, बेहतर है, मतलब खुले खुले चार लोग बैठ जाते हैं, सिटिंग पोजीशंस अच्छी हैं, ठीक है। और अगर आप रनिंग पर जा रहे हैं, मतलब लॉन्ग रूट के ऊपर हैं, तो आपको एक तो मतलब इसकी थोड़ी सी एवरेज बेहतर मिल जाएगी और इसके अलावा एसी ठीक है, चलते हुए ठीक रहता है। अगर आपकी गाड़ी खड़ी है तो एसी इसका बेफजूल है। सबसे जो इसका बड़ा ड्राबैक मुझे और याद आ गया एक, इसकी ब्रेक्स का। इसकी ब्रेक इतनी कारामद नहीं है, समझ लें कि आप अगर अस्सी सौ पे हैं तो आप गाड़ी रोक लेंगे, अगर आप इससे ऊपर जा रहे हैं तो बस ठीक है, क्योंकि साथ ही ड्रम ब्रेक्स लगी हुई हैं। सो देखें, मतलब मैंने ये गाड़ी परचेज़ की थी सिर्फ दो वजह की वजह से कि यार एक तो मार्केट की गाड़ी, ठीक है, नंबर वन, और नंबर टू परचेज़ करने की वजह ये थी कि जी अपना पेट्रोल की एवरेज अच्छी है, ठीक है। मैंने पेट्रोल की एवरेज को क्या करना है जब मुझे मज़ा ही नहीं आया। फ़र्क आ जाके एक दो किलोमीटर तीन किलोमीटर का ही पड़ता है। अब हम जब मरी गए थे तो मैं आपको बताऊं, हम लोग यहाँ से नथिया गली गए हैं, हमारा थ्री टू फोर डेज़ का एक शॉर्ट ट्रिप था, ठीक है। हमने गाड़ी एक सौ की स्पीड के ऊपर रखी है तो इसने हमें एवरेज दी है सोलह की, ठीक है। जब ये गाड़ी सौ से ऊपर चली गई है, फिर ये हमने इसको चलाया है तकरीबन इस्लामाबाद टू लाहौर मोटरवे के ऊपर एक सौ तीस के ऊपर, एक सौ बीस तीस बीस तीस के ऊपर मुसलसल रख के चलाई है, तो गाड़ी की एवरेज वही ग्यारह बारह के करीब आ रही थी, मतलब जो कि आम एक नॉर्मल जी एल ए की एवरेज होती है, जो स्विफ्ट की एवरेज है, जो लियाना की एवरेज है, ठीक है। सो इंजन छोटा है, हीट होने की परेशानी है, और उसके अलावा जो है एसी वो कोई एज सच परफॉर्मेंस नहीं देता, चलती हुई गाड़ी के ऊपर ठीक रहता है, रुकती हुई के नहीं मतलब देता है। ये दो वजह के ऊपर मैंने गाड़ी परचेज़ की थी, लेकिन मैं कहने का मकसद है कि तंग हूँ। आपके पास अगर आपको ऑप्शन मिले गाड़ी परचेज़ करने का, मुझे अगर दोबारा ऑप्शन दिया जाए कि आप ये दोबारा cultus लेंगे तो मैं कभी भी नहीं लूँगा, कोई चांस भी नहीं है, नो चांस, खली वली। हम लोग डाइवर्ट के ऊपर गए, डाइवर्ट पे जाने का इत्तेफाक भी हुआ। जब हम लोग पहाड़ों के ऊपर गए उससे पहले हम लोग डाइवर्ट के ऊपर भी गए। जब डाइवर्ट के ऊपर गए तो गाड़ी तकरीबन जैसे डाइवर्ट के अंदर कोई बीस, पंद्रह से बीस किलोमीटर ऊपर चढ़ी होगी, ठीक है, जा रही थी। हमारे पास वैगन आर थी एक, एक टोयोटा की विट्ज़ थी, एक ये cultus थी। गाड़ी हीट हो गई, हमारी समझ से बाहर है। बड़ी मुश्किल से हम लोगों ने वहाँ से इसको मतलब मैकेनिक मंगवा के दोबारा रेस्क्यू किया और गाड़ी को वापस हम रोड तक लेके आए। बहुत परेशान हुए और मतलब जब गाड़ी बाकी गाड़ियाँ इजीली जा रही थी, वैगन आर भी ऐसे जा रही थी जैसे जीप जा रही होती फोर बाई फोर, विट्स भी टोयोटा की बहुत ज़बरदस्त जा रही थी। ये गाड़ी ज़ोर लेती थी, जैसे ही इसने मतलब एक वो जैसे हम टिब्बे बोलते हैं, ठीक है, जैसे इसने एक पहाड़ टाइप टिब्बा चढ़ा है, साथ ही गाड़ी हीट हो गई। पर मेरी समझ से बाहर है कि भाई अवाम ने इसको अठारह साल क्यों पसंद किया है, ठीक है। ये नाउन फॉल्ट्स ये तकरीबन मैंने अपने आप से जज किए हैं बिल्कुल। ये हाँ ठीक है, दो तीन बातों से आप लोग इत्तेफाक नहीं कर सकते, लेकिन बाकी चीज़ों से आप इत्तेफाक करेंगे, ठीक है। सो अब अगर मुझे दोबारा ऑप्शन दिया जाए इस गाड़ी को परचेज़ करने का, तो मैं कभी भी परचेज़ नहीं करूँगा। नंबर वन, मेरा माइंडसेट चेंज हो गया है, बड़ा इंजन बड़ा होता है, उसकी एफिशिएंसी, उसकी परफॉर्मेंस, उसकी हर एक चीज़ बेहतर होती है। हाँ, अब पांच गाड़ियाँ हैं, Honda Civic Eagle Eyes, Mitsubishi Lancer, Liana, Swift और टोयोटा की कोरोला 2006 मॉडल वाली, जिसे गोल बॉडी वाली कहते हैं हम लोग, उल्टने वाली भी उसे बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास पांच गाड़ियाँ अवेलेबल हैं। अब अगर आप मुझे ऑप्शन देंगे, आप हम बात कर रहे हैं बजट रेट की, 1.5 मिलियन बजट के अंदर 15 लाख से नीचे नीचे हमें गाड़ियाँ कौन सी देखनी चाहिए। होंडा सिटी और होंडा रिबॉर्न भी आ जाती है, लेकिन होंडा सिटी और रिबॉर्न ये अब चली गई हैं। होंडा रिबॉर्न 20-21 लाख रुपए के करीब है और होंडा सिटी सतारह अठारह लाख रुपए के करीब है। सो ये आपके बजट से आउट होगी। अब ये गाड़ियाँ पीछे बच गई पाँच। अगर मुझे कोई ऑप्शन दे कि आप दोबारा चूज़ करें, मैंने मैं जो चूज़ करूँगा पहली गाड़ी वो अपनी सुजुकी स्विफ्ट चूज़ करूँगा, क्योंकि गाड़ी बहुत अच्छी है। सबसे पहले आपको उसके अंदर पावरफुल इंजन मिलता है जो कि बिल्कुल भी अंडर पावर नहीं है, एसी बम्ब लगा हुआ है, आपको ई मोबिलाइज़र वाली चाबी मिलेगी, पावर स्टेयरिंग, पावर शीशे। हाँ, एक चीज़ मुझे बल्कि इसकी और भी भूल गई, जब आप शीशे अल्लाह खैर करे आप इसके ऊपर चढ़ाते हैं, थोड़ा सा भी जोर लग गया तो हैंडल आपके हाथ में, ये भी फड्डा है इसका, मतलब बड़ी एहतियात से बड़े तरीके के साथ आपके इसके शीशे ऊपर करने पड़ते हैं। उसके अंदर आपको शीशे ऑटोमेटिक एडजस्टमेंट मिलेगी, ठीक है, और उसके बाद पावर विंडोज़ मिलेंगी, पावर स्टेयरिंग मिल जाएगा, एबीएस मिल जाएगा, ठीक है, अलॉय रिम्स मिल जाएंगे, गाड़ी की पिक शीक, अंदर से रूम बड़ा प्यारा, और सीटों की कुशनिंग और सीटें बड़ी चौड़ी, मतलब क्या बात है, हर लिहाज से वो बेस्ट है। आप ग्यारह बारह मॉडल स्विफ्ट जो सी है वो देख सकते हैं, ठीक है, आपको इतनी बजट के अंदर मिल जाएगी। हाँ, पंद्रह नहीं तो साढ़े पंद्रह सोलह लाख रुपए करीब मिल जाएगी, ठीक है। तो मतलब अच्छा, अब बात आ जाती है जी वो मार्केट नहीं है, ठीक है यार, मार्केट नहीं है, मार्केट इसकी बहुत है। हमने भी जब ये ली है तो अब जब भी बेचनी है हमने भी, तो हमने भी इसका लाख सवा लाख डेढ़ लाख नुकसान करके बेचनी है, ठीक है। इसके बाद अगर मुझे ऑप्शन मिले, अगर मुझे सुजुकी स्विफ्ट अच्छी नहीं मिल रही होगी तो मैं कोशिश करके जो 2006-7 वाली कोरोला है उसकी तरफ चला जाऊंगा, वो बेस्ट है। मुझे पहले ही ये ऑप्शन चूज़ करने चाहिए थे, लेकिन मैं सिर्फ इस चक्कर के अंदर रह गया जी गाड़ी भी मार्केट की है, एवरेज बहुत अच्छी है, या दो दो तीन तीन किलोमीटर का फ़र्क होगा सिर्फ, ठीक है। अगर इसने लॉन्ग रूट के अगर हम पूरे की कैलकुलेट करें, अच्छे गली के टूर की एवरेज कैलकुलेट करें, तो मेरा ख्याल है कि इसने हमें बारह तेरह की एवरेज दी होगी। अगर यही सुजुकी स्विफ्ट होती तो मेरे ख्याल से वो भी इतनी एवरेज देती, इससे बेहतर दे देती, क्योंकि बड़ा इंजन जहाँ मर्जी खड़े करके आप एसी का बटन दबा दें और रिलैक्स होकर लेट जाएं। घंटा गाड़ी खड़ी है उसका परवाह भी नहीं है कि भाई मैं हीट हो रही हूँ, ठीक है। कोरोला है, रिलायबिलिटी मस्त है, अच्छी कोरोला अगर आपको मिल जाए, एक्सएलआई मिल जाए या जीएलआई मिल जाए, मैं कहता हूँ इससे वो लाख दर्जे अच्छी है। ऑल ट्रेन की गाड़ी है, ड्राइवर पे लेके जाओ, पहाड़ों पे लेके जाओ, पक्के पे चलाओ, कच्चे पे चलाओ, जिस तरह मर्जी चलाओ उसको, कोई मसला नहीं है। ऑल गुड, एसी बहुत तगड़ा है उसका, इन सब गाड़ियों से तगड़ा एसी उसका है, कोई परवाह नहीं है गाड़ी को, हैवी ड्यूटी एसी लगा हुआ है। सो मुझे अगर दोबारा परचेज़ करने का मौका मिले पंद्रह लाख के बजट के अंदर, सो मैं सुजुकी स्विफ्ट, या करोला 2006 मॉडल जो सात मॉडल है गोल बॉडी शेप वाली, उसे परचेज़ करूँगा। दोनों बेस्ट गाड़ियाँ हैं। बाकी आपने जब भी बेचनी है भाई नुकसान होना ही होना है, क्योंकि पहले गाड़ियों की कीमतें चढ़ रही थी ऊपर, तो इसलिए वजह ने जिन्होंने गाड़ियाँ रखी हुई थी उन्होंने उन्होंने हर गाड़ी के पीछे दो, दो काफ़ी पैसे बचाए। लेकिन इस टाइम के ऊपर गाड़ियों की कीमतें स्टेबल हैं। आप साल बाद बेचें, छः महीने बाद बेचें। मैं इसको तकरीबन पिछले को तीन दो तीन महीने से चला रहा हूँ, मज़ीद भी चलाने का इरादा रखता हूँ, क्योंकि मैं इसको बेचूंगा इंशाअल्लाह ताला, इसके पैसे पूरे करके ही बेचूंगा। अगर लेट सपोज़ वो गाड़ियाँ भी मैं ले के चला के बेचता हूँ तो नुकसान उसके अंदर भी है, ठीक है। लेकिन यार आप ये चीज़ देखें ना कि आपके चश्के तो पूरे हुए ना यार। आप गाड़ी के पास आए, आपने बटन दबाया, गाड़ी का ज़्यादा खुल गया, अंदर बैठे आपको ये फिक्र नहीं है इसका हैंडल टूट जाएगा, शीशे ऑटोमेटिक हैं, स्टीयरिंग एडजस्ट मतलब इसके जो मिरर्स हैं वो एडजस्टेबल हैं, स्टीयरिंग पावर लगा हुआ है, एसी बम लगा हुआ है उनके अंदर, ठीक है। गाड़ियों की पिकअप ये नहीं है यार ये हीट हो जाएगी गाड़ी, एसी चला के बैठ जाओ अंदर सुकून से, गाड़ी चलाओ, चलने में भी कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। आज आके दो ड्रॉबैक हैं उसके जी, स्विफ्ट के जी, पेट्रोल का और अपना ये रीसेल का। और यार कुछ नहीं है, आप गाड़ी संभाल के रखो बिकती है, जो लाख सवा लाख इसने तोड़ना है वही उसने तोड़ना है, लेकिन गाड़ी तो अच्छी है ना यार, मज़ेदार तो है। सीटों की कुशनिंग, वेलकमिंग सीटें, इसकी सीट नहीं सीधी, हम लॉन्ग रूट करके आए हैं, कमरे ही थक गई, लिटरली बिलीव करें, मतलब ये हालात हैं। So overall this is my review all about Cultus, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। मैंने अपने तमाम जो पॉइंट्स आप लोगों के सामने रखे, सिर्फ दो खूबियाँ, इसके बाद उसके अंदर कोई खूबी नहीं है, कोई चक्कर नहीं है। सो अगर इसके अलावा आप लोगों ने कोई चीज़ पूछनी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching my video. Kindly हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों को मिलती रहे। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।